नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। कोई भी देश का लोकतंत्र होता है, लोकतंत्र में दो दो धर्रे होते हैं, दो पहिए होते हैं। एक पहिया होता है सत्ता पक्ष का और दूसरा पहिया होता है विपक्ष का। और लोकतंत्र की जो शोभा है, जो लोकतंत्र की खूबसूरती है, वो बिना इन दोनों पहियों के मजबूत यानी सोचना भी, कल्पना करना भी बेमानी है। भाई अगर सत्ता पक्ष मजबूत होगा तो सरकार अच्छी चलेगी, और अगर विपक्ष मजबूत होगा तो सरकार और अच्छी चलेगी। क्योंकि एक लोकतंत्र में अगर सरकार बेहतर काम करवाना चाहते हैं, जनता के लिए काम करवाना चाहते हैं, तो विपक्ष की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। और विपक्ष की भूमिका महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि विपक्ष ही वो पार्टी होती है, वो दल होता है, वो नींव होती है, वो रोक होती है जो तमाम जन विरोधी फैसलों का विरोध भी करती है, उनको अध्यादेश के रूप में, बिल के रूप में पालन कराने में या उसको लाने में मना भी करती है, रोकती भी है और उसका लगातार आंदोलन भी करती है। तो जो लोकतंत्र है उसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की भूमिका महत्वपूर्ण है। पर आज हमारे देश में इस समय जो स्थिति है वो बड़ी दिलचस्प है। दिलचस्प इसलिए कहूँगा क्योंकि इस समय केंद्र में बात करें, भारतीय जनता पार्टी सरकार है, 2014 में आई, 2019 में आई और चल रही है, और अब चुनाव 2024 में होने हैं। पर दोनों बार अगर बात करें विपक्ष की, तो विपक्ष में कोई पार्टी आई ही नहीं, क्योंकि विपक्ष को इतनी सीटें मिली नहीं कि कोई पार्टी मजबूत विपक्ष के रूप में सामने आ पाए। हाँ, टुकड़ों में जरूर विपक्ष सामने है, कांग्रेस भी है, भाजपा भी है, बसपा भी है, आप भी है, सबके थोड़े थोड़े सबके थोड़े थोड़े सांसद मिला के हम मान सकते विपक्ष है। पर विपक्ष कोई पार्टी सक्रिय रूप से बने, एक पार्टी जो पूरी तरह से विपक्ष के रूप में सामने आए, ऐसा नहीं हो रहा है। जैसा कि उत्तर प्रदेश में इस बार हुआ है, उत्तर प्रदेश चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने दोबारा सरकार बनाई है और अखिलेश यादव की पार्टी यानी समाजवादी पार्टी इस बार 111 और गठबंधन के साथ 125 सीटों के साथ मजबूत विपक्ष के रूप में सामने आई है। और अगर हम बात करें उत्तराखंड की, उत्तराखंड में भी कांग्रेस मजबूत विपक्ष के रूप में सामने आई है। और अगर हम बात करते हैं गोवा की, तो वहाँ पर भी विपक्ष सामने आया है। पर अगर पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब में स्थिति बड़ी गंभीर है कि पंजाब में बानवे सीटें लेकर हमारी पार्टी सरकार में आई है और जो सत्ताधारी पार्टी थी कांग्रेस की, जिसमें लगातार कुछ महीनों से खींचतान चल रही थी, अमरिंदर सिंह का इस्तीफा हुआ, उसका चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री बने। हालांकि नवजोत सिंह सिद्धू का नाम चल रहा था, पर उनको प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया और बाद में उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया। और इस्तीफा देने के पहले ही जब चुनाव हुए तो चुनाव में कांग्रेस पार्टी की हालत क्या हुई है वो जग जाहिर है, सबको पता है। और अगर भाजपा की बात करें तो भाजपा तो खैर पंजाब में कभी मजबूत स्थिति में रही नहीं, पर जो हाल कांग्रेस का वहां पर हुआ है ये बड़ा शोचनीय है। तो जब हम विपक्ष की मजबूती पर बात करते हैं तो विपक्ष की मजबूती होती क्या है? भाई विपक्ष की मजबूती इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर विपक्ष मजबूत नहीं रहेगा तो सत्ता पक्ष निश्चित रूप से निरंकुश हो जाएगा और तमाम ऐसे बिल और तमाम ऐसे कानून पास हो जाएंगे जो कि जन विरोधी भी हो सकते हैं। जन विरोधी होना जरूरी नहीं, पर जन विरोधी भी हो सकते हैं। पर अगर विपक्ष मजबूत रहेगा तो कहीं ना कहीं विपक्ष इन कानूनों का विरोध करेगा और उन कानूनों को पालन कराने में, अध्यादेश या बिल को लागू कराने में सरकार पर रोक लगाएगा और बहुमत पास नहीं होने देगा। पर अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में सरकार दोबारा बहुमत के साथ आई है और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यह है कि एमएलसी चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को छत्तीस सीटों में तैंतीस सीट पर जीत हासिल हुई और इसके बाद भारतीय जनता पार्टी छियासठ सीटों के साथ अब बहुमत में है राज्यसभा में भी। यानी उत्तर प्रदेश में अब उनको कोई बिल पास कराने में कोई समस्या नहीं आनी है, वो आराम से हर बिल अध्यादेश को पास करा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर विपक्ष की भूमिका तो मजबूत है, पर यहाँ पर जिस तरह से बहुमत विधानसभा और राज्यसभा दोनों जगह हो गया है तो दिक्कतें यहाँ पर विपक्ष के लिए आएंगी। अब बात करते हैं सबसे पुरानी पार्टी यानी कांग्रेस की। कांग्रेस पार्टी बहुत पुरानी पार्टी और निश्चित रूप से देश में सालों दशकों राज किया है, पर अब कांग्रेस की हालत बड़ी गंभीर है। गंभीर इसलिए कहूँगा क्योंकि केंद्र में हालत सबको पता है, उत्तर प्रदेश में क्या हालत हुई है, मात्र दो सीटें आई वही सबको पता है। और जहाँ जहाँ सरकार है वहाँ भी बड़ा गंभीर विरोध है, वहाँ भी गहरा जो विपक्ष है वो मजबूत है और साथ ही साथ सरकार को कड़े रूप से टक्कर भी दे रहा है और लगातार अपने प्रदर्शनों के माध्यम से सरकार के जो हाकिम है उनकी नींद उड़ा रखी है। चाहे राजस्थान की बात करें चाहे छत्तीसगढ़ की बात करें, लगातार जो विपक्ष है वो सरकार की नाक पर दम करके रखा हुआ है, क्योंकि सरकार की अपनी राजनीति है, अपनी पृष्ठभूमि है, अपना काम है। और जिस चुनाव को हम बात कर रहे थे, उत्तर प्रदेश चुनाव की बात कर रहे थे, वहां पर कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी जब लखनऊ में उन्होंने कमान संभाली थी तो उनके द्वारा लगातार हर मुद्दे पर अपने अपने जो प्रदेश के गृह मंत्री मुख्यमंत्री हैं उनको बुलाया गया। चरणजीत चन्नी बुलाए गए, छत्तीसगढ़ से भूपेंद्र सिंह बघेल भी बुलाए गए और राजस्थान से अशोक गहलोत भी बुलाए गए। तो यहाँ पर राजनीति के माध्यम से, चुनाव के जरिए और एक प्रकार से मीडिया के जरिए ये बताया गया कि हमारे देश, हमारे प्रदेश, जहाँ जहाँ हमारी प्रदेश में सरकार है वहाँ वहाँ के मुख्यमंत्री बेहतर काम कर रहे हैं और वही काम का एजेंडा हम उत्तर प्रदेश में लागू करेंगे अगर उत्तर प्रदेश में जनता हमको मौका देती है। यहाँ तक कि पेंशन स्कीम भी लागू कर दी गई राजस्थान और छत्तीसगढ़ में। पर कहा जाता है कि जो फैसले आए, जो श्वेत पत्र आया, जो प्रतिज्ञा आई, वो बहुत लेट आई। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि 40 परसेंट महिलाओं को उन्होंने टिकट दिया था और जो परिणाम है वो जग जाहिर है, आपके सामने है।
तो कहा जाता है कि क्या दिक्कतें रही, और दिक्कत सबसे बड़ी ये रही कि संगठनात्मक जो ढांचा है, जो संगठन का ढांचा है, वो कहीं ना कहीं कमजोर है। और लगातार हम बात करते हैं जो विंग की, जो प्रकोष्ठों की बात करते हैं, वो प्रकोष्ठ कहीं ना कहीं कांग्रेस में कमी है और बेहतर नेता, सेकंड लाइन के नेता, थर्ड लाइन के नेता इनके पास है ही नहीं। यानी अगर प्रियंका गांधी नहीं है तो कोई नेता इनके पास ऐसा नहीं है जो जो बड़े स्तर पे या उत्तर प्रदेश के जैसे बड़े राज्य, आबादी वाले राज्य के स्तर पे बेहतर प्रदर्शन कर सके और लीड कर सके, नेतृत्व कर सके। और अगर प्रियंका गांधी की बात करें तो नेतृत्व किया, पर तब तक समय बहुत कम रह गया था, आखिरी छः आठ महीने में सक्रिय हुई और तब तक उत्तर प्रदेश की जनता जो अपना मन बना चुकी थी हमको वोट किसको करना है। तो मुफ्त की राजनीति, लैपटॉप, स्कूटी, श्वेत पत्र, प्रतिज्ञाएं, आठ प्रतिज्ञाएं, चालीस परसेंट महिलाओं को टिकट, जो तमाम राजनीतिक हथकंडे थे सब फेल हो गए। और सबसे बड़ा जो हथकंडा था वो फेल हुआ पेंशन स्कीम का। तो यहाँ पर कांग्रेस पार्टी की जो हालत है वो सब सबको पता है, कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसको जानकारी ना हो कि कांग्रेस की हालत कैसी है। और कांग्रेस पर एक बात भी सत्य है कि कांग्रेस ही वो पार्टी है जो केंद्र में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ विपक्ष की भूमिका निभा सकती है और आगे जाके सरकारें बना सकती है अगर अपने संगठन के ढांचे में कुछ बदलाव करे, कुछ परिवर्तन करे। क्योंकि जो विंग होती है, जो प्रकोष्ठ होते हैं, जो सहयोगी व्यवस्थाएं होती हैं, उनको मजबूत करना बहुत जरूरी है। अगर सहयोगी व्यवस्थाओं पर बात करें तो सहयोगी व्यवस्थाओं में भारतीय जनता पार्टी का तमाम प्रकोष्ठ हैं, आम आदमी पार्टी पर तमाम प्रकोष्ठ हैं, पर कांग्रेस के पास तमाम प्रकोष्ठ नहीं है। कांग्रेस इसलिए जो उसका स्तर है, जो तमाम चीज़ें हैं, जो उसकी साख प्रतिष्ठा है, वो कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। और आपको बेहतर करना पड़ेगा अगर आपको जनता के लिए संघर्ष करना है, अगर आपको जनता के लिए सरकार सरकार की कुर्सी बैठना है, तो यहाँ पर आपको परिवर्तन करने होंगे। और इस परिवर्तन इसलिए जरूरी है क्योंकि आज के समय में ट्वीट की राजनीति हो रही है। हम लगातार देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में चुनाव के बाद पेट्रोल और डीजल के रेट बढ़े गए, उसके बाद महंगाई का आलम क्या है वो जग जाहिर है, कोई इसमें नई बात नहीं है। नींबू दो दो सौ दो चालीस रुपये किलो बिक गया, पेट्रोल के डीजल लगातार बढ़ रहे हैं, डीजल के रेट लगातार बढ़ रहे हैं, पर इसके बावजूद अब तक विपक्ष की तरफ से कोई बड़ा आंदोलन, कोई बड़ा प्रदर्शन नहीं किया गया। मैं कमजोर विपक्ष की बात यही कर रहा हूं कि यहां पर केवल और केवल सरकार के ऊपर ट्वीट के माध्यम से आरोप प्रत्यारोप के दौर जारी है, पर अब तक कोई भी पार्टी का बड़ा नेता, अब तक कोई भी पार्टी सक्रिय रूप से आंदोलन करने के लिए सड़क पर नहीं उतरी। हाँ, कांग्रेस की जरूर बात करूंगा, सभी मुख्यालयों पर उन्होंने प्रदर्शन किया था और जिलाधिकारी के माध्यम से ज्ञापन सौंपा था, पर यह प्रदर्शन नाकाफी है। फिलहाल तो उस पार्टी के लिए नाकाफी है जिसको अभी विधानसभा चुनाव में कि महज केवल दो सीटें मिली हैं, और दो सीटें वाली पार्टी को तो बहुत मेहनत करनी चाहिए। और यहाँ पर जब आपको मौका है, जब आपको व्यवस्था है, आपको ज़रूरत है, जब आपको मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है, आपके पास महंगाई का मुद्दा है, आपको खुलकर जनता के लिए सड़क पर उतरना चाहिए। पर अब तक ये पार्टियां जाने किस नींद में है, और ये कुंभकर्णी नींद जब जागेगी तब तक फिर 2024 का चुनाव खत्म हो चुका होगा।
अगर 2024 के चुनाव में इन पार्टियों को कुछ मजबूत काम करना है, कुछ अच्छे परिणाम लाने हैं, तो निश्चित रूप से ही कांग्रेस पार्टी को अपने आप को मजबूत करना होगा कि कांग्रेस वो राष्ट्रीय पार्टी है जिसका सभी राज्यों में संगठन है और सभी राज्यों में संगठन होने के साथ साथ वही भारतीय जनता पार्टी सरकार को यहाँ पर विरोध कर सकती है, उनके खिलाफ लड़ सकती है और अगर अच्छे आंकड़े आए, परिणाम आए तो सत्ता की कुर्सी भी आ सकती है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया है कि कांग्रेस ऐसी पार्टी है जिसने देश पर रस को राज किया है और केंद्र में मोदी सरकार के पहले लगातार मनमोहन सिंह की सरकार दस साल यहाँ पर थी। तो कांग्रेस पार्टी कोई बहुत पुरानी पार्टी को इतिहास नहीं है, 2014 से पहले कांग्रेस पार्टी ही केंद्र की कुर्सी पर थी। पर अब जिस तरह से केंद्र की कुर्सी से उतरने के बाद जिस तरह दस साल का जो हाल है ये बड़ा सोचनीय है। और अब यहाँ पर उनको ट्वीट की राजनीति और अन्य विकल्पों की राजनीति करने के अलावा उनको करते रहे, क्योंकि सोशल मीडिया भी तरह माध्यम है, एक ज्वलंत माध्यम है। पर यहाँ पर आप सड़कों पर उतरना पड़ेगा। जब तक आप सड़कों पर नहीं उतरेंगे तब तक जनता का जनाधार आपको नहीं, बिना जनाधार के सत्ता की कुर्सी पहुंचना केवल एक दिवा स्वप्न है, यानी दिन का स्वप्न है। और दिन का स्वप्न केवल दिन का होता है, उसको वो कभी पूरा नहीं होता है। और अगर दिन के सपने को आपको पूरा करना है और आपको उम्मीद करनी है कि सत्ता की कुर्सी बैठे, तो आपको परिवर्तन करने पड़ेंगे। संगठन में आपको परिवर्तन करने पड़ेगा, सोच में आपको संगठन परिवर्तन करने पड़ेंगे, अपने विचारों में आपको परिवर्तन करने पड़ेगी, अपनी सक्रियता में वो आपको परिवर्तन करना पड़ेगा, अपने नेतृत्व में। भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करें तो तमाम ऐसे चेहरे हैं जो कि जिनके पुत्र और उनको मौका नहीं मिला, और तमाम ऐसे चेहरे जिनको मौका ही मिला है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें, अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, तमाम ऐसे चेहरे हैं जिनके पुत्रों को मौका नहीं दिया गया और वंशवाद की राजनीति नहीं की गई। हालांकि अन्य पदों में बैठे विधायक बने, मंत्री बने, पर यहाँ पर कोई वरिष्ठ पद नहीं दिया गया, कोई सक्रिय पद नहीं दिया गया, जो कि भारतीय जनता पार्टी में ऐसा कभी नहीं होता है। और हमेशा से ही वहाँ पर कार्यकर्ताओं को एक इज्जत मिलती है, कार्यकर्ताओं को उनके पद के मुताबिक, उनके मेहनत के मुताबिक इनाम मिलता है और वो इनाम मिलता है तो हमको, हमारे सामने ज्वलंत उदाहरण है कि कभी अपने कार्यक्रमों में, बीजेपी कार्यक्रमों में व्यवस्था देखने वाले नरेंद्र मोदी आज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से केंद्र सरकार में दूसरी बार प्रधानमंत्री बनकर बैठे हुए हैं। ये भारतीय जनता पार्टी की सोच है, नेतृत्व संगठन की ढांचा है कि इस तरह से उनका एक कार्यकर्ता भी आगे जाकर प्रधानमंत्री बन सकता है। ये सोच, अब यही सोच आपको अन्य पार्टियों में भी सोचनी होगी, यही यही सोच समाजवादी पार्टी को सोचनी होगी, यही सोच बसपा को सोचनी होगी, यही सोच कांग्रेस को सोचनी होगी, यही सोच आम आदमी पार्टी को सोचनी होगी। खैर, आम आदमी पार्टी तो अभी दस साल पुरानी पार्टी है, अभी 2012 में उसका गठन हुआ, तो उसके बाद हालांकि दिल्ली में सरकार बनाई है और इसके साथ तमाम राज्यों में मेहनत कर रहा है, संगठन उनका मजबूत हो रहा है और अभी हाल में ही बारहवें सीटों के साथ उन्होंने पंजाब में भगवंत मान के नेतृत्व में अपनी सरकार बनाई है और बेहतर काम भी कर रहा है। फिर जैसे भगवंत मान आए लगातार पंजाब के लोगों के लिए लगातार तरह तरह की योजनाएं ला रहा है, तमाम तरह की उन्होंने बड़े फैसले लिए। हालांकि बड़े फैसले का क्या प्रभाव पड़ता है आगामी समय में जनता उनसे कितना खुश रहती है, हर वक्त बताएगा। पर एक बात साफ है कि अगर विपक्ष मजबूत रहना चाहता है, विपक्ष को मजबूती चाहिए और विपक्ष का मजबूत लोकतंत्र के लिए बहुत जरूरी है, तो विपक्ष को यहाँ पर मेहनत करनी पड़ेगी। अगर हम सपा की बात करें, समाजवादी पार्टी लगातार 111 सीटें लेकर आई है, 125 सीटें उनके गठबंधन को मिला है, मजबूत विपक्ष के रूप में सामने आई, पर अब तक वो विपक्ष नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि अब तक लगातार हम देख रहे हैं कि पेट्रोल के रेट लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। चुनाव के समय तो बड़ा हो हल्ला रहा, तमाम चीज़ें रही और तमाम यात्राएं रही, पर अब जो सरकार की तरफ से अगर देखा जा रहा है लगातार रेट बढ़ रहा है, तो उसके लिए विपक्ष कब जमीन पर उतरेगा? चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे बसपा हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो, हम देख रहे हैं कि कोई भी पार्टी अब सड़क पर नहीं आ रही है। भाई अगर आप ये सोचते हैं कि धूप है, लू है, गर्मी चल रही है और सड़क पे आएंगे तो आप अगर चुनाव होता तब भी आप सड़क पर आते, पर अब चुनाव खत्म हो चुका है, यानी परिणाम आ चुके हैं। परिणाम आने के बाद सब निराशा के घोर सागर में बैठे हुए हैं और सब कुंभकर्णी नींद सो चुके हैं। और ये अगर कुंभकर्णी नींद अगर इस समय जारी रही तो 2024 के चुनाव में कोई बेहतर परिणाम पाने की उम्मीद इन पार्टियों को नहीं मिलेगी, क्योंकि बीजेपी लगातार अपने संगठन के माध्यम से, अपनी व्यवस्थाओं के माध्यम से, अपने नेताओं के माध्यम से लगातार प्रयास कर रही है। और जिस तरह से योगी आदित्यनाथ की अभी दूसरी कार्यकाल की सक्रियता है, वो तो उसको तो देखकर विपक्ष की नींद हराम होनी चाहिए। वो लगातार रोड मैप बनाना, 30 दिन का, 6 महीने का, 1 साल का, 5 साल का रोड मैप लेके चल रहा है। और उन्होंने अभी बड़ा आदेश भी दिया है कि उनके जो मंत्री हैं वो मंडली समीक्षा करेंगे, मंडली भ्रमण करेंगे, चाहे वो उपमुख्यमंत्री हो, चाहे राज्य मंत्री हो, चाहे केंद्रीय मंत्री हो। तो ये भी एक बड़ा प्रश्न है, चाहे कैबिनेट मंत्री हो। तो लगातार योगी आदित्यनाथ अपने दूसरे कार्यकाल में सक्रिय है और बहुत संजीदगी से काम कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से यहाँ पर विपक्ष को सोचना पड़ेगा कि अगर इस तरह ही यूपी सरकार चलती रही तो आगे वाले समय में इनको कांग्रेस को और अन्य पार्टियों को बड़ा नीचे जाना होगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश के माध्यम से केंद्र में सरकार बनती है और महत्वपूर्ण भूमिका उत्तर प्रदेश की रहती है। और जिस तरह से योगी आदित्यनाथ लगातार काम कर रहे हैं, यहाँ पर दिक्कतें विपक्ष के लिए बढ़ेंगी। पर विपक्ष को यहाँ करना क्या होगा? सबसे पहले विपक्ष को यहाँ पर फैसले लेने होंगे, सबसे पहले विपक्ष को यहाँ पर प्रदर्शन करना होगा, सबसे पहले विपक्ष को यहाँ पर संगठन बदलाव करना पड़ेगा, सबसे पहले विपक्ष को यहाँ पर सोच बदलनी पड़ेगी, सबसे पहले विपक्ष को यहाँ पर जमीन पे आना होगा, आंदोलन करना होगा जनता के लिए, अपने के लिए, संगठन के लिए और साथ ही साथ अपने कार्यकर्ताओं में ऊर्जा भरने के लिए। कि जब किसी पार्टी का बड़ा नेता संगठन की तरफ से जनता के लिए, बड़े मुद्दे के लिए सड़क पर उतरता है तो निश्चित रूप से इसके कार्यकर्ताओं में एक अलग ऊर्जा का संचार होता है। वो ऊर्जा निश्चित रूप से पार्टी को मजबूत करने में बहुत काम आती है। चुनाव के बाद जो ऊर्जा खत्म हो चुकी है वो दिक्कत वाली बात है और अब यहाँ पर विपक्ष को बड़े फैसले लेने होंगे, क्योंकि अगर विपक्ष बड़े फैसले अगर विपक्ष बड़े फैसले नहीं लेगा तो आपको एक बेहतर लोकतंत्र की जो खूबसूरती है वो दिखाई नहीं देगी।
अगर लोकतंत्र की खुशबू चाहते हैं, अगर लोकतंत्र की शोभा चाहते हैं, अगर लोकतंत्र को बेहतर रूप से देखना चाहते हैं तो विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों का मजबूत होना जरूरी है। सत्ता पक्ष तो मजबूत होता है क्योंकि बहुमत के साथ आता है, पर विपक्ष भी मजबूत होना चाहिए। और विपक्ष मजबूत तभी होगा जब विपक्ष का जनाधार होगा। और जनाधार कैसे होगा? जब जनता के लिए आप लड़ेंगे, जब जनता के लिए आप उतरेंगे, जनता के लिए आप लाठी खाएंगे। और लड़कार अगर और लगातार अगर सरकार कोई गलत फैसले ले रही है, अगर महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, तो आपको सड़कों पर उतरना पड़ेगा। ट्वीट की राजनीति अब छोड़नी पड़ेगी। ट्वीट की राजनीति से आप सोशल मीडिया पे तो प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं और जनता के भी संदेश पहुंचा सकते हैं, पर जनता केवल उन्हीं को लिए दौड़ती है, जनता उन्हीं के लिए जनार्दन का काम करती है, जनता उन्हीं के लिए जनता जनार्दन बन जाती है जब जनता देखती है कि इन्होंने हमारे लिए लाठी खाई है, इन्होंने हमारे लिए सड़क पर उतरे हैं, इन्होंने बड़ी तपती दोपहरी में हमारे लिए संघर्ष किया है, तो जनता फिर आपको मन मुताबिक परिणाम देती है और परिणाम आने वाले समय में आपके लिए बेहतर साबित होंगे। तो इस चर्चा में आज हमने ये बात स्पष्ट की है कि अगर लोकतंत्र में विपक्ष की भूमिका मजबूत नहीं होगी तो सत्ताधारी पार्टी निरंकुश हो जाएंगी और लोकतंत्र की खूबसूरती है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। लोकतंत्र की खूबसूरती के लिए विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है। अगर विपक्ष मजबूत होगा तो सरकार मजबूत होगी, सरकार मजबूत होगी तो जनता के लिए काम मजबूत करेगी और तमाम ऐसे फैसले नहीं ले पाएगी जो जन विरोधी होंगे। इसलिए विपक्ष की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है और हमेशा से महत्वपूर्ण बनी आई है, पर यहाँ पर विपक्ष को मजबूत बनना पड़ेगा क्योंकि चाहे केंद्र की बात हो चाहे राज्यों की बात हो, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि लगातार विपक्ष की जो क्षमता है वो कम होती जा रही है और सत्ताधारी पार्टी की क्षमता लगातार बढ़ती जा रही है। और यहाँ पर अब विपक्ष को अपनी क्षमता को बढ़ाना होगा और मजबूत होना होगा जनाधार के माध्यम से, व्यवस्थाओं के माध्यम से, ढांचे के माध्यम से, सोच के माध्यम से और नेतृत्व के माध्यम से। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।